नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। यहाँ पर इस समय एक मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी जो रियल हथेली है विश्लेषण के लिए आई हुई है। और देखिएगा आपकी हथेली का जो आकार यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये निश्चित रूप से आयताकार है। मनी एनालिटिकल किस्म का व्यक्तित्व जीवन में आपका रहेगा। दार्शनिक किस्म की हथेली है और हथेलियों की जो कैटेगरी होती है, अलग-अलग कैटेगरी की हथेली होती है ना, इसमें सबसे जो उच्च कैटेगरी है वो हथेली आपकी है। तो निश्चित ही दार्शनिक हथेली इसको कहा गया है। तो एनालिटिकल किस्म का व्यक्तित्व आपका जीवन में बना रहेगा। इसका लाभ आगे चलकर खासकर 42 ईयर से जबरदस्त लाभ आपके जीवन में आपकी हथेली देती हुई दिखाई दे रही है। जबरदस्त, जो आपने अभी तक सोचा नहीं है, रियल कह रहा हूं मैं। आप देखिएगा इस चीज को। और आपकी हथेली है मनी आपके शरीर का एक भाग है। और देखिएगा क्यों हथेली वास्तव में कुछ बोलती है। ये इसलिए बोलती है कि आपका जो मस्तिष्क है ना, जो ब्रेन है ना, वो सोचने का कार्य करता है, लेकिन उसको प्रैक्टिकल रूप आपके कर्म देते हैं। और कर्म कौन करती है? आपकी हथेली करती है, आपके हाथ करते हैं। इसीलिए हमारे पुराने लोग कहते थे कि आपकी किस्मत आपकी मुट्ठी में बंद है, आपकी हथेलियों के बीच है। तो ये इसीलिए बोलते थे। और हमारा प्रारब्ध क्या था, हमारा आने वाला जीवन कैसा होगा, ये आपकी हथेली निश्चित रूप से 100% कहती है। 99% नहीं, 100% आपके बारे में आपकी हथेली बताती ही बताती है। अगर हम करियर की यहाँ पे बात करें तो उन कार्यों में जिनमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क का काम ज़्यादा चलता हो, शारीरिक जो मेहनत है, शारीरिक मेहनत कम होती है, ऐसा कार्य आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा, ज़्यादा तरक्की देने वाला रहेगा और ऐसे कार्यों में आप उन्नति भी खूब करेंगे। दूसरी चीज़ हथेली की अगर हम देखें तो हथेली की जो आभा है, जो रंगत है, जो कलर है हथेली का, अच्छे रूप में आ रहा है। मानी आने वाले समय में सौभाग्य की प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रहा है। आपका भाग्य उच्च स्तर पे आ रहा है, जिसके कारण जीवन काल के 41 ईयर से या चालीसवें वर्ष के मिडिल से, ठीक है ना, चालीस पॉइंट फाइव अगर हम यहाँ पे करें तो ये सही रहेगा, चालीसवें के मिडिल से। वैसे तो वास्तव में इकतालीस से है। ऐसी स्थिति आ रही है कि आप हर क्षण का आनंद लेंगे, हर क्षण का लुत्फ उठाएँगे, ये स्थिति दिखाई दे रही है। और आगे चल सौभाग्य की प्राप्ति होगी, ये भी स्पष्ट रूप से यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। ये आपकी हथेली है। अब यहाँ पे देखिएगा, वर्तमान समय में एक दो कमियाँ भी आपकी हथेली में हैं और उन कमियों को आपको पूरा करना ही करना है। उन कमियों की ओर चलें, फिर आपके प्रश्न लें, आपके सवालों के जवाब दें। देख करके सबसे पहले कमी यहाँ पे आ रही है जो वर्तमान को थोड़ा परेशान कर रही है और थोड़ा आपकी जो डेवलपमेंट है, जो प्रोग्रेस है, उसको उस रूप में निखार नहीं रही है। आपको वास्तव में वो रास्ता नहीं मिल पा रहा है जिसकी आप खोज कर रहे हैं, जिसके लिए आप तड़प रहे हैं, जिसके लिए कहीं ना कहीं जो है जीवन अब ये लग रहा है यार ये मिलना चाहिए, वो नहीं मिल रहा है। उसका कारण क्या है, इस ओर चलते हैं। ये आपकी रिंग फिंगर है, ठीक है ना। इसके नीचे का जो ये भाग होता है इसको हम कहते हैं सूर्य का पर्वत, सन माउंट। ये आपके यश को बताता है, मानी ऊर्जा का कारक है, यश बताएगा आपका, आपके कार्यों के विस्तार को बताता है, उसके फैलाव को बताता है, आपकी आर्थिक स्थिति को बताता है और आपकी पर्सनैलिटी के निखार को दिखाता है, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये ज़्यादातर सपाट होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ से भी नीचे की ओर धंस रहा है, यहाँ से भी नीचे की ओर धंस रहा है। जब सूर्य का पर्वत नीचे की तरफ धंसने बैठ जाए हथेली में, तो यकीन मानिएगा क्या स्थितियाँ आती हैं उस टाइम। सबसे पहले आर्थिक रूप से व्यक्ति कमजोर होने बैठ जाता है, उसकी आर्थिक स्थिति डगमगाने बैठ जाती है। दूसरा, ऐसे में व्यक्ति जो प्रयास कर रहा होता है उन प्रयासों में पूरी सफलता उसको नहीं मिल पाती है। जो वो मेहनत करता है, जो वो परिश्रम करता है, उस मेहनत का, उस परिश्रम का जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो उसको नहीं मिल पाता है। तीसरी बात, ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाएँ तो व्यापार में न तो वो विस्तार मिलता है उसको, न वो फैलाव मिलता है, न वो नाम मिलता है, न वो यश की प्राप्ति होती है, न व्यक्ति वो ब्रांड बनकर उभरता है जिसके लिए उसने सब कुछ खपाकर व्यापार में गया था, सब कुछ दांव पे लगा के। तीसरी बात, ऐसे में अगर व्यक्ति नौकरी भी कर रहा हो तो नौकरी में वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। मानी एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे में रास्ता नहीं मिल पाता है। अंधेरे में व्यक्ति बिना टॉर्च का रास्ता आइडिया से ढूंढ रहा होता है, तो फिर देखो कैसा होता है, आपके सामने है। अब इसको ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए, उससे पहले ये जानते हैं ये होता क्यों है ऐसा, हमारी हथेली का ये भाग ऐसा क्यों होता है और जो मैं कह रहा हूं वो प्रभाव क्यों देता है। देखिएगा, ये इसलिए होता है, जो भी वीडियो देख रहे हैं पूरी तरह से इसको एक्चुअल रूप में समझें। ये इसलिए होता है कि जब लंबे दौर से हमारी जो दिनचर्या है, हमारा जो रूटीन है, वो मैनेज नहीं रहता है, तो कहीं ना कहीं हमारे भीतर का जो सूर्य है वो कमज़ोर होने बैठ जाता है, वो सही से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करता है और उसका जो प्रभाव है हमारे जीवन के तमाम आयामों पे पड़ता है। कहीं ना कहीं आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जीवन की जो खुशहाली है, आपकी जीवन का जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, वो कहीं ना कहीं बिखरने बैठ जाती है, एक सीध में नहीं रहती है, अपना एक्चुअल प्रभाव नहीं दे पाती है और इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ती है। ठीक है ना। अब इसके लिए क्या किया जाए कि आपका सूर्य मजबूत हो और अच्छा फल प्रदान करे। इसके लिए होता है एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक वैज्ञानिक क्रिया है। वैज्ञानिक मानी ज्योतिष विज्ञान के द्वारा उत्पन्न की गई क्रिया। हमारे जो ऋषि मुनि थे ने, उन्होंने बड़ा शोध किया है और हमारे धर्म शास्त्रों में बड़ी सरल चीजें इन्होंने लिखी हैं जिससे मनुष्य जीवन का कल्याण हो। ठीक है ना। इस ये इसीलिए तो स, ये सनातन है, ये कभी भी किसी का बुरा नहीं करता है, ये भस्म करने की, मार धाड़ करने की ऐसी शिक्षा नहीं देता है, ये मनुष्य के कल्याण की शिक्षा देता है। ठीक है ना। उसके स्वस्थ रहने, स्वस्थ रहे वो, उसका स्वास्थ्य अच्छा रहे, वो समाज में जो है काम आए, उसका कल्याण हो, वो सदमार्ग पे चले, उसकी बुद्धि अच्छी हो, यही हमारा सनातन सिखाता है, यही हमारी जो धार्मिक पुस्तकें सिखाती हैं और यही हमारा ज्योतिष सिखाता है कि हमें अंधेरे से उठ कर के उजाले की तरफ कैसा जाना चाहिए। और इसमें सबसे बड़ी भूमिका निभाती है दिव्य सूर्य क्रिया। अगर आप निरंतर रूप से दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं तो धीरे धीरे आपकी जो शारीरिक चक्र हैं, वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाते हैं और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित रूप से पड़ता है। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और निश्चित ही आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, उसकी ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें आपके जीवन में बेहतरीन अवस्था में आएंगी, ये स्पष्ट तरीके से दिखा रहा है। तो आपको क्या करना है, निश्चित रूप से सूर्य क्रिया करनी है, इसका लाभ प्राप्त करना है। अब दूसरा देखिएगा, आपका सवाल ले लेते हैं। आप कह रहे हैं कि अभी मैं प्राइवेट जॉब कर रहा हूँ, आप प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, उसमें आपका मन नहीं लग रहा है, आगे आप बिजनेस करने की सोच रहे हैं और पूछ रहे हैं कि करना कैसा रहेगा। देखिएगा, अभी अगर हम बात करें आपके जीवन में व्यापार को देखें तो आपका सूर्य पूरी तरह से व्यापार को ठीक नहीं बता रहा है और खासकर आपका शुक्र का भी उसमें अच्छा प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो कम से कम आपको जो है अभी एक साल रुकना चाहिए, मानी जब जीवन के इकतालीसवें साल में आप पहुंच जाए, अगर आप व्यापार करें तो आपके लिए बड़ा शानदार रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। अगर तब तक नहीं ठहर पाते हैं तो चालीसवें वर्ष के मिडिल से आप व्यापार शुरू कर सकते हैं, कहीं ना कहीं आपको अच्छा फायदा होगा। लेकिन अभी व्यापार करना आपके हथेली की दृष्टि से अच्छी नहीं है। उसमें भी आपका शुक्र बता रहा है कि आप जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर और उतावलेपन में गलत निर्णय ले सकते हैं और उस गलत निर्णय के कारण ये जीवन को कहीं ना कहीं दो वर्षों के लिए संघर्ष में डाल सकता है और धन हानि की आशंका को बढ़ा सकता है। अभी एक से डेढ़ साल तक, मानी इकतालीसवें वर्ष से पहले तक आपको व्यवसाय सोच समझ कर करना चाहिए। ये व्यवसाय में नुकसान की आशंका को दिखा रहा है। अगर बहुत जरूरी हो, आप रुक नहीं सकते तो पार्टनरशिप में कार्य न करें। पार्टनरशिप में तो वैसे भी बयालीसवें वर्ष से पहले कार्य नहीं लिखा रहा, दिखा रहा है। खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा, ये आपकी हथेली बता रही है। खासकर जीवन में धन कमाने की अच्छी स्थिति 42 ईयर से यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है।
हाँ, 42 के बाद चीज़ें बेहतरीन अवस्था में आनी शुरू हो जाएंगी, लेकिन बुढ़ापा काल बहुत अच्छा है आपका, ये भी दिखा रहा है। लेकिन जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पेट का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ सकती है। इसके लिए योगा इत्यादि चीज़ें जरूर करें, ये आपकी हथेली बता रही है। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, बड़ा ध्यान से देखिएगा। धीरे धीरे आपकी करियर और धन की रेखा स्पष्ट होती हुई दिखाई दे रही है। अभी नहीं, अब ये कम से कम इकतालीसवें वर्ष में जाके स्पष्ट रूप लेगी। और साथ में देखेंगे तो यहाँ पे ये रेखाएं भी स्पष्ट रूप लेती हुई दिखाई दे रही हैं, अगर हम देखें तो ये रेखाएं भी। और इसका मतलब है कि ये तीनों रेखाएं और साथ में ये रेखा अगर आपकी स्पष्ट हो जाती है, जैसे योग बन रहे हैं, महालक्ष्मी योग यहाँ पे बन रहा है, आपको बयालीसवें वर्ष के आसपास, बयालीस या तैतालीस के बीच में अचानक बहुत बड़ी तरक्की मिल सकती है, इसकी संभावना को दिखा रहा है। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, ये सभी चीजों में बड़ी बढ़ोतरी को दिखा रहा है। आप चालीसवें वर्ष पार करके, मानी इकतालीसवें वर्ष के आसपास निर्धनता को खत्म करेंगे। आप अपने जीवन काल में निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे। लेकिन जब आपके पास सब कुछ आने बैठ जाएगा ना, आपके अंदर अभिमान आ सकता है, ईगो प्रॉब्लम आएगी, इससे आपको संभल कर रहना है, क्योंकि आप धार्मिक भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। धर्म कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीज़ों में ये अच्छा दिखा रहा है, तो इससे पता नहीं चलेगा कि आपके अंदर अभिमान आ रहा है, लेकिन ध्यान रखें, अभिमान मत आने देना। ये जो चिन्ह बन रहे हैं आपकी हथेली में, ये निश्चित तौर पे धन के लिए बहुत अच्छे हैं और आगे चलकर बयालीसवें वर्ष से व्यवसाय इत्यादि चीज़ों को बेहतरीन दिखा रहे हैं और व्यवसाय इत्यादि चीज़ों में बड़ी सफलता को भी दिखा रहे हैं। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे आपके सवालों के जवाब भी है और आपकी हथेली की बेहतरीन रेखाओं का यहाँ पे एनालिसिस भी है। अब यहाँ पे देखेंगे, आपका एक मुख्य कथन है, पैसा नहीं टिक पा रहा है, जितना आता है खर्च हो जा रहा है, आप पैसा नहीं बचा पा रहे हैं। उसका कारण दो है, तीन है। एक तो आप देखेंगे आपका सूर्य ठीक नहीं है, दूसरा आप देखेंगे आपकी करियर और धन की रेखा जितनी अच्छी होनी चाहिए उतना अच्छा नहीं है, और तीसरा आप देखेंगे धन धन का जो ग्रह है जो प्लेनेट है वो अनमैनेज है। तो इन तीन चीज़ों के कारण आपके पास कितना भी पैसा आ जाए, पहले तो उतना बे बे इंतहा पैसा नहीं आएगा जिसकी आप कल्पना कर रहे हैं अभी। अगर आ भी जाए तो अभी की हालत यह है कि पैसा बचाना बड़ा मुश्किल है, धन के मामले में संघर्ष की स्थिति है और इसमें भी जल्दबाजी, उतावलापन और भावनाओं में लिया गया निर्णय धन हानि, व्यापार हानि की स्थिति को पैदा कर रहा है। तो आपको एक तो दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, ठीक है ना। दूसरा, मैं एक हनुमान जी की उपासना आपको दे रहा हूं। आपकी इष्ट देव भी हैं वो, तो आराध्य देव भी हैं ये, और निश्चित ही इसमें जो समर्पण रहेगा उससे आप जबरदस्त उछाल पाएंगे। और आप केवल चालीसवें वर्ष गुजार लीजिएगा, उसके बाद चीज़ें अपने आप आपके अंडर में आने बैठ जाएंगी, आपको सोचना नहीं पड़ेगा, आपकी हथेली स्पष्ट कह रही है, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम आपका मणिबंध को देखते हैं तो स्पष्ट तरीके से दो रेखाएं ही उद्भव में आ रही हैं। इसका मतलब है अपनी खुद की मेहनत और अपने खुद के परिश्रम से ही आप अपने जीवन काल में अच्छी सफलता पाएंगे। अगर आप इस भावना से आगे बढ़ रहे हैं कि किसी की मेहरबानी से, किसी के जो है दया से अगर मैं जीवन में बहुत अच्छा आगे बढ़ सकता हूं, तो ये आपकी भूल होगी। आप अपनी ही मेहनत और अपने ही परिश्रम से अपने जीवन काल में बड़ी सफलता पाएंगे। हाँ, प्रारंभिक दौर ये और ये चीज़ दिखा रही है, संघर्षमय है, कम से कम चालीसवें वर्ष के मिडिल तक, ठीक है ना। लेकिन उसके बाद इसी संघर्ष के बलबूते आप हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भोग भी करेंगे, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी डेढ़ से दो वर्षों तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी और थोड़ा संघर्ष भी जीवन में रहेगा, ये स्पष्ट तौर पे ये लकीरें बता रही है, ठीक है ना। दूसरी बात अगर हम करें, धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी हैं, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना अच्छी दिखाई दे रही है, इसका आगे चलकर लाभ होगा। मिडिल फिंगर थोड़ा इस तरफ से बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलती है, लेकिन आगे चलकर इसमें थोड़ा सुधार होने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। यश पाने की इच्छा अच्छी रहेगी, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि चीज़ों में रिस्क लेने की ताकत है, जोखिम उठाने की ताकत है, और उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी आपके अंदर है, जो बहुत अच्छी चीज़ है आने वाले समय के लिए।
लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो इन दोनों के बीच में बड़ा गैप दिखाई दे रहा है। ये बता रहा है जब भी आपकी जन्म कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तो उसका जो प्रभाव है वो आपके जीवन में गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना पड़ने वाला है। ये उंगली कहीं ना कहीं इस ओर दिखाई दे रही है और बता रही है कि धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी। ये आपने नाखून बढ़ाया है, इसका लाभ आपको शानदार मिलेगा। एक तो कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी कहीं ना कहीं एक शानदार स्थिति में आ रही है। दूसरा, आगे चलकर इसका फायदा ये हो रहा है कि धन का मैनेजमेंट शानदार रहेगा। अभी इन चीज़ों की वजह से धन का जो मैनेजमेंट है वो और करियर की जो स्टेबिलिटी है वो यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि चंद्रमा के भी अनमैनेज होने से थोड़ा मन भी गड़बड़ है। ठीक है ना, ये स्थिति यहाँ पे दिख रही है। लेकिन एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसका भी लाभ होने वाला है। हृदय रेखा आप देखेंगे तो भावुकता आपके अंदर ज्यादा है, लेकिन इन दोनों का भी प्रभाव पड़ रहा है, दो ग्रहों का, बृहस्पति का और शनि का। इसके कारण आगे चलकर इनका बलाबल बढ़ने वाला है और जिसके कारण जीवन में महत्वाकांक्षाएं बढ़ेंगी। आप अपने जीवन काल में बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति रहने वाले हैं। आपकी सोच कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव अवस्था में आ रही है और बहुत आगे बढ़ने की रहने वाले है। गुरु का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण आने वाले समय में आपकी जो इच्छाएँ भी हैं वो टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी। शनि का प्रभाव प्रबल रूप में अभी भी है, थोड़ा नेगेटिविटी जरूर है अभी, लेकिन आगे चलकर ये बता रहा है कि सफलता के लिए, अच्छे स्तर तक पहुँचने के लिए जो भी आपसे हो जाएगा आप उसको प्रैक्टिकल रूप में करेंगे। यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार के एक चिन्ह बना रहा है, ये बता रहा है कि रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आपका आकर्षण बढ़ेगा, इसकी नॉलेज आपको अच्छी रहेगी। मस्तिष्क की रेखा आपके क्रिएटिव व्यक्तित्व को बता रहा है, आपको आने वाले समय में निश्चित तौर पे सुखद यात्राओं का मौका भी मिलेगा। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये इस प्रकार से जो है यहाँ पे बन रहा है। चालीसवें वर्ष तक थोड़ा उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है, कई बार अस्थिरता का सामना भी दिखाई दे रहा है, लेकिन 41 ईयर से कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी की ओर जीवन जा रहा है और परिवार के प्रति समर्पण की भावना को भी दिखा रहा है।
जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म में, अध्यात्म में रुचि भी दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये इस प्रकार की चीज़ें अभी पूरी नहीं बनी, जब बनेगा तो इसका विश्लेषण करूँगा। यहाँ पे भी इस प्रकार की जो चीज़ बन रही है इसका भी आपको आगे चलकर बड़ा लाभ होगा। अभी तो इसका कोई लाभ नहीं है, लेकिन जैसे जैसे ये एक स्वतंत्र चिन्ह बनेंगे इनका लाभ तब होगा और तभी इसका हम अच्छा विश्लेषण कर पाएंगे। ये रेखा बड़ी अच्छी है। ये रेखा स्पष्ट तौर पे बता रही है कि आप बहुत भाग्यशाली व्यक्ति हैं। आने वाला समय ऐसा आपका आ रहा है, किसके कारण? हनुमान जी की कृपा के कारण, कि आपका काम कोई भी हो वो रुकेगा नहीं, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी, आपका काम चल जाएगा। हाँ, ये स्पष्ट है, आगे अगर ये रेखाएं यहीं तक रहती हैं तो अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख भी निश्चित रूप से मिलेगा। दूसरी बात, इस रेखा की वजह से हनुमान जी की ऐसी कृपा हो रही है कि दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा और ऐसा अनुभव करेंगे कि आपके जीवन में भगवान की भी बहुत बड़ी कृपा है। ये इंगित कर रहा है आप में अच्छी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि अंकुरित हो रही है और ऐसा भी व्यक्तित्व उभर कर आ रहा है। एक बार यदि जीवन काल में कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व आने वाले समय में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है, ये स्पष्ट तौर पे रेखा कह रही है। शुक्र का पर्वत देखेंगे तो थोड़ा सा जो है अनमैनेज है, तो किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आजकल और उसके कारण थोड़ी चिंताएं भी हो रही हैं। ठीक है ना, मन उस प्रकार से खुश नहीं है जिस प्रकार से होना चाहिए। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी आपकी दृष्टि से देखें तो अभाव की स्थिति बनी हुई है। लाख प्रयास करने पे सारे साधन होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं जो सुख की प्राप्ति होनी चाहिए वो अनुभव नहीं हो पा रहा है। निम्न मंगल कुछ ज़्यादा उभर गया है तो थोड़ा गुस्सैल स्वभाव रह सकता है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा हावी हो सकता है, इसका ध्यान रखें। लेकिन ऊपरी मंगल ठीक है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। यहाँ पे ये मछली का चिन्ह स्पष्ट रूप से बन रहा है। आगे चलकर खासकर 42 ईयर से इसका लाभ जबरदस्त मिल रहा है। दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति होगी, ये स्पष्ट बता रहा है। और व्यक्ति बहुत ज़्यादा धनाढ्य हो जाएगा, बड़ा धनाढ्य हो जाएगा, ये दिखा रहा है। अभी ये शनि की तरफ आ रहा है तो थोड़ा सा परिवार को लेकर हल्की फुल्की चिंताएं दिखाई दे रही है। यहाँ शनि पर्वत पे, यहाँ पे एक से ज़्यादा रेखाएं हैं, लेकिन बहुत सारी रेखाओं का जाल भी है।
तो जो नौकरी या करियर का मामला है, धन का मामला, अभी कंफ्यूजन ही है, उतार चढ़ाव है और कहीं ना कहीं चीज़ें उलझी हुई दिखाई दे रही है। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, आपको लाभ होगा। सूर्य के बारे में हमने बता दिया है। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी। ये भी अनबैलेंस है अभी, अगर आप ध्यान से देखें तो अभी आपके लिए कम से कम एक से डेढ़ साल तक आपको जो है व्यापार नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए। चंद्रमा भी हल्का रूप से अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, तो इसको ठीक रखने के लिए चंद्रमा का ठीक होना बहुत ज़रूरी होता है। जल का सेवन खूब करें और छोटा मोटा कुछ उपाय दे रहा हूँ उसको जरूर करें। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय हैं वो मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित तौर पे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।